Hey, welcome back to our channel ship and cruise life. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आप अपना E- Learning का कोर्स कर रहे हैं, Moudler courses, तो उसमें आपका face verification error आ रहा है। तो उसके क्या कारण है? उसका कारण ये है कि आपने या तो अपने DG shipping की प्रोफाइल में आपने फोटो और सिग्नेचर अपलोड नहीं किया है। अगर आपने अपलोड किए भी हैं तो वो आपका पुराना फोटो होगा, ठीक है। तो इसमें देखिए आप जैसे आप अपना इसमें इनरोल कर लेते हैं, DGshipping e-learning में जाते हैं, मॉडल कोर्सेज इनरोल करके आपको जो आपको मेल आता है, मेल में आपको आपका मेल आईडी और पासवर्ड आता है। तो पासवर्ड मिलने के बाद आप क्या करते हैं, यहाँ पे उसको ईमेल आईडी डालते हैं, पासवर्ड डाल के साइन इन करते हैं। जैसे साइन इन करते हैं आप यहाँ पे, तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज खुलता है, वेब कैम आपका ओपन हो जाता है। और वेब कैम ओपन होता है तो उसमें आप जैसे अपना वेब कैम स्टार्ट करें, वेरीफाई करते हैं तो एरर आता है, student need to verify face through a portal. तो ये जैसे आता है, आप इंस्ट्रक्शन में आपको क्लिक करते हैं। इंस्ट्रक्शन में क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का एक पेज ओपन हो जाता है। इसमें देखिए instruction to use CDAC web face ऐसा आता है। तो आप जैसे step 1 go to the portal, आप यहाँ पे फिर लिंक जो दिया लिंक में क्लिक करते हैं तो लिंक ओपन नहीं होता है। स्टेप्स आप देखते हैं यहाँ पे इस तरह के स्टेप्स आते होंगे पेजेस, तो लिंक में आप क्लिक करते हैं तो ओपन नहीं होता होगा, ऐसा आता होगा your connection is not private, इस तरह का आपके सामने खुल जाता होगा पेज। तो इसमें आपको क्या करना है, यहीं पे आपका मेन फंड है। यहाँ पे आपको क्या करना है, आपके लेफ्ट साइड में देखिए एक ऑप्शन है एडवांस, जहाँ पे बैक टू सेफली है, उसके राइट साइड में देखिए एडवांस। एडवांस में क्लिक करके आपने बैक जाना है और लिंक पे क्लिक करना है। लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। देखिए, तो यहाँ पे आपने क्या करना है, अपना इंडोस नंबर और पासवर्ड डाल के ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपने देखिए यहाँ पे देखिए वेरीफाई प्रोफाइल फोटो, आपको सेकंड नंबर का ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा होगा ऊपर, वेरीफाई प्रोफाइल फोटोज। तो आपने वेरीफाई प्रोफाइल फोटोज में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका इंडोस नंबर नेम आ जाएगा, आपका पुराना फोटो आएगा। तो यहाँ पे लाइव इमेज में देखिए आप start web cam blue colour का ऑप्शन दिख रहा है, स्टार्ट वेब कैम आपने ओपन करना है और अपना करंट का फोटो इसमें अपलोड कर लेना है, ठीक है। वो अपलोड करने के बाद देखिए आप इसमें जैसे आप स्टार्ट करेंगे वेरीफाई कर लेंगे, इसको डन कर लेंगे। ये प्रोसेस आपका डन होने के बाद नेक्स्ट आपने क्या करना है, तो इसमें आपका उसके बाद आपको 3 फोटोज और अपलोड कर सकते हैं। आप देखिए नेक्स्ट ऑप्शन ऐड फोटोज है, ऐड फोटोज में जाएंगे आपको तो यहाँ पे आपका फोटोज आएगा, इंडोस नंबर और नेम आपको नीचे दिख रहा होगा, जैसे प्रोफाइल डिटेल आएगी। मैंने ब्लर किया हुआ है बट आपको आएगा यहाँ पे। तो ऐड फोटोज में जाके आपने अपने 3 फोटोज और अपलोड कर लेना है। वहाँ पे भी आपको वेब कैम का ऑप्शन आएगा, वेब कैम ओपन करके आपको 3 फोटोज अलग अलग एंगल में आपने अपलोड कर लेना है, जो कि आगे जाके दिक्कत ना हो। उसके बाद आपने क्या करना है, बैक चले जाना है, वही आपने e learning model courses enrol करना है, सॉरी इनरोल नहीं करना है, मॉडल कोर्सेज में जाना है। उसके बाद आपने आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा जैसा आपको अभी स्क्रीन में दिख रहा है। यहाँ पे आपने अपना ईमेल और जो पासवर्ड आपको मेल पे मिला हुआ है DGshipping की तरफ से, वो पासवर्ड आपने डालना है और आपका वेबकैम ओपन हो जाएगा। वेबकैम ओपन होने के बाद जैसे आप अपना, जैसे अभी आपने जो फोटोज अपलोड की थी उसके बाद आप वेरीफाई करेंगे अपना फेस तो वेरीफाई हो जाएगा। तो आप आगे अपने कोर्सेज आप कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो like share comment and subscribe जरूर करना। And thanks for watching, see you in next video.